अर्जुन महाभारत के मुख्य पात्र हैं, महाराज पांडू एवं रानी कुन्ती के वह तीसरा पुत्र और सबसे अच्छा तीरंदाज था, वो द्रोनाचार्य का शिश्य था, जीवन में अनेक अफसरों पर उसने इसका परिचे दिया था, द्रौपदी को स्वयमवर में ज गीता था, कुरूक्षेत्र युध्ध में ये भी एक प्रमुख योध्धा थे, अर्जुन ने ही कुरूक्षेत्र में श्री कृष्ण से अनेकों प्रश्न किये जो गीता में वर्नित हैं, महाराज पांडू की दो पत्निया थी कुन्ती तथा मादरी, मुनी दुर्वासा के वर्दान द्वारा धर्मराज, वायुदेव तथा इंद्र का आहवान कर तीन पुत्र मान गे, इंद्र द्वारा अर्जुन का जन्म हुआ, द्रोन आचार्य को ऐसे योधाओं की आवश्यक्ता थी जो राजा दुरुपत से प्रतिशोध ले सके, इसी कारल में के 105 राज कुमारों को शिक्षा देने लगे जिसमें से एक अर्जुन भी था, अर्जुन विश्व का सर्वश्वेश्थ धनुर्धर माना जाता था